नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK. मुझे सिर्फ इसलिए सरकार जेल में डालना चाहती है, मार देना चाहती है, क्योंकि मैं आपसे रोज बात करता हूं। इस देश की 90% शोषित वंचित आबादी के हक अधिकार की बात करता हूं, उनके संविधान में दिए गए अधिकार की बात करता हूं। इसलिए मेरे बोलने से इस सरकार को खतरा है। मैं बार बार आप लोगों को कहता हूं ना, जिस दिन इस देश में, इस देश की 90% आबादी सड़क पर खड़ा होना सीख जाएगी डेमोक्रेटिक तरीके से ना, उस दिन इस देश में न तो डेमोक्रेसी को कोई नुकसान पहुंचा सकता है और ये देश सोने की चिड़िया हो जाएगी। जिस दिन इस देश के लोग अपने हक अधिकार को जानेंगे, और वो कब होगा? जब आप स्कूल कॉलेज तक पहुंचेंगे, जब आप यूनिवर्सिटी पहुंचेंगे। वो कौन लोग हैं जिन्होंने सरकारी स्कूल को बर्बाद कर दिया, सरकारी अस्पताल बर्बाद किया, सरकारी संस्थाएं बर्बाद की? क्यों बर्बाद की? क्योंकि इस देश के 90% लोग की मुंह में आवाज़ न रहे, वो बात न कर सके। मैं कल एससी कमीशन के चेयरमैन जो है विजय सांपला, उनसे मिल रहा था और बहुत ही चौंकाने वाली और ख़तरनाक बातें उन्होंने कही है। खैर, उस पर बात करूंगा। ओबीसी के 27 मंत्री को आगे रखकर 10,000 डॉक्टर अब ओबीसी के बच्चे नहीं बनेंगे। अच्छा बताइए, ओबीसी के लोगों, जाट, गुर्जर, पटेल, यादव, कुर्मी, कोयरी, मुसलमान की चूड़ी टाइट है, मजा आ रहा है, बच्चे को क्या बनाएंगे आप? राम भक्त गोपाल जो गोलियां चलाता है, महिलाओं को गाली देता है, या डॉक्टर इंजीनियर बनाएंगे कि बच्चे आपकी सम्मान की जिंदगी जी सके, सेवा कर सके। जब बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर भगवान नजर आता है ना, तो आप नहीं चाहते कि आपके भगवान नजर आए, लेकिन ये सरकार नहीं चाहती है जो केंद्र की सरकार है। सोचिए कितनी बड़ी साजिश हो रही है, सारा गैर संवैधानिक काम दलित राष्ट्रपति बना के किया जा रहा है। अभी एक ब्राह्मण समाज के शिक्षा मंत्री थे निशंक, उनको हटा के ओबीसी समाज के धर्मेंद्र प्रधान को शिक्षा मंत्री बना के नीट की डेट का ऐलान कर दिया गया और ओबीसी कोटा को लागू नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? क्योंकि उत्तर भारत के नेता तेजस्वी, अखिलेश, MAYAWATI, हेमंत सोरेन, नीतीश कुमार, ये सब नहीं लड़ पाए। दक्षिण का स्टालिन लड़ रहा था, प्रधानमंत्री से मुलाकात करके कहा। सोचिए एक साल में 10,000 ओबीसी के सीटें खा गई। अब 10,000 ओबीसी के बच्चे जो डॉक्टर बनते ही बनते, वो ओबीसी के सीट खाते में जाता, जनरल में तो क्वालिफाई करते ही करते, जो 10,000 डॉक्टर बनते अब वो नहीं बन पाएंगे।
तो 27 मंत्री दिखा दिया गया, 10,000 डॉक्टर आपके बर्बाद कर दिए गए। वो दिव्यांशु पटेल, देखे कैसे उसको यूपी में इतने पत्रकारों पर केस दर्ज होता है, हत्याएं होती है, तब तक चिंता नहीं थी, लेकिन एक ओबीसी के अधिकारी ने दौड़ा दिया एक सवर्ण पंडित जी पत्रकार को, तो पूरा पंडित लॉबी एक साथ हो गया। आज का तो मैं अपना अनुभव बताऊंगा। क्लास 1 के दाखिले में भी जातिवादी मनुवादी कोशिश करते हैं। मुझे आज कहा गया कि आप ओबीसी कोटा में दाखिला करा लीजिए ताकि एक सीट ओबीसी का जाम हो जाएगा। जनरल में क्यों करा रहे हैं? कैसे लड़ेंगे इन मनुवाद से? तो ये कितना खतरनाक है आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। अब आपके बच्चे, अब आप कावड़ उठाते रहिए। गृह मंत्री ने खतरनाक ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि CRPC criminal procedure code, IPC Indian penal code और इंडियन एविडेंस एक्ट IEA में फेरबदल चाहती है। सोचिए, पुराने CRPC से, पुराने IPC से और पुराने IIA से तो इतने लोग को जेल में डाल दिया है। अच्छा, लॉजिक क्या दे रहे हैं कि हम चाहते हैं कि थर्ड डिग्री टॉर्चर वाला जमाना खत्म हो। अरे साहब, काश ये बात आप करके दिखाते इस देश के गृह मंत्री और सबको न्याय दे पाते। आपने अपना भरोसा खोया है रोहित वेमुला के केस में, डेल्टा मेघवाल के केस में। आए दिन SC ST OBC minority के घर फूके जा रहे हैं। यूपी के पंचायत चुनाव में एक तरफ गोली चलाने वाला, महिलाओं को गाली देने वाला नेता बन जाता है, दूसरी तरफ लोग जेल में है जाति विशेष के और धर्म विशेष के लोग। तो आप समझिए, मुझे जेल में डालने की कोशिश हो रही है, मुझे रोज धमकियां मिलती है। इस देश में बहुत मुश्किल है। तो मैं फिर कह रहा हूं कि इस देश के बहुजनों को समझना पड़ेगा कि उनका हक अधिकार कहाँ सुरक्षित है, कहाँ जाएंगे, और एक ओबीसी मुख्यमंत्री बना के किस तरह से 10,000 ओबीसी के मेडिकल सीटों को बर्बाद कर दिया गया, आरक्षण नहीं दिया गया। ये पाप लेकिन कांग्रेस ने शुरू किया था, कपिल सिब्बल ने। इसको पीएम चिंतित, तीसरी लहर से पहले आनंद लेने वालों पर बोले कोई जाकर तो सोचिए, आज प्रधानमंत्री टोक्यो ओलंपिक वाले को कुछ ज्ञान देने वाले हैं। सोचिए, इस देश में SC ST OBC के माइनॉरिटी के लोगों को खेलने नहीं दिया जा रहा है, क्या कर सकते हैं। और जनसंख्या नियंत्रण, साल भर पहले केंद्र का रुख, हम जबरदस्ती के खिलाफ, अब बीजेपी ने छोड़ रखी है बिल की बात। यूपी चुनाव है तो अब सारे हिंदू मुस्लिम, संसद अहंकारी और अड़ियल हो तो जनक्रांति निश्चित होती है। राकेश टिकैत ने नरेंद्र MODI सरकार पर बोला हमला। राकेश टिकैत को इस देश का विपक्षी नेता घोषित कर देना चाहिए। जिस अंदाज में वो बोलते हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। और 2.5 माह अस्पताल में बिता ठीक हुए आजम, बेटा हॉस्पिटल से सीधे भेजे गए जेल, फ्रॉड केस में फरवरी 2021 से बंद है। आजम खान की गलती पता है क्या हुई? आजम खान ने मस्जिद नहीं बनाया, आजम खान ने यूनिवर्सिटी बनाई, तालीम के इदारे खड़े की। और जो लोग तालीम के इदारे खड़े करते हैं उससे किसी को नफरत है। और एंकर को राकेश टिकैत का जवाब, वे चुनाव लड़े तो रागनी, भजन हम करे तो राग है। अब भजन और हम करे तो वो चुनाव करे तो रागनी भजन और हम करे तो राग है, रोग है। क्या जवाब देता है ये बंदा, इसको तो मीडिया एडवाइज़र होना चाहिए, इस देश के तमाम लोगों को इनसे सीखनी चाहिए थी। और आज की सबसे बड़ी खबर है, ओबीसी के 10,000 सीट जो हैं, अब ओबीसी को ऑल इंडिया नीट में आरक्षण नहीं मिलेगा। आपके 27 मंत्री जो बना दिए गए हैं, वैसे नाम सबका याद है आप लोगों की नहीं। 7% नासा में, ये दिलीप मंडल ने एक ट्वीट किया है, नासा सुनते हैं ना, नासा में 7% employees are Asian American, the category include Chinese, Koreans, Indians ETC। वहाँ अफर्मेटिव एक्शन के तहत RESERVATION है, एशिया के 7% लोगों का सिलेक्शन होता है। उसमें एक फ़ोटो शेयर किया है कि वहाँ भी कैसे नासा में भी कर्मकांड कैसे फैलाया जा रहा है, वो आप देख सकते हैं। और अब LIC निजी हाथों में सौंपा जाएगा। LIC बिकेगा साहब, LIC बिकेगा, नौकरी ही नहीं रहेगी। सेल, गेल, भेल, रेल, LIC, bank, railway, कहाँ जाएंगे आप? हमारे बाप दादाओं को पहले संपत्ति का अधिकार नहीं था, ज़मीन नहीं थी, पढ़ाई लिखाई डॉक्टर AMBEDKAR ने पढ़ने लिखने का अधिकार दिया, फूले पेरियार ने। अब तो ज़मीन तो खरीद नहीं सकते हैं, नौकरी पेट चलाने के लिए नौकरी थी, मिडिल क्लास पैदा हो रहा था, वो भी ख़त्म है। और भाजपा नेता को घर में ही बंधक बनाइए, ठीक नहीं है। बीजेपी के नेताओं की पिटाई हुई है पंजाब में। राहुल गांधी का ट्वीट है, खाया भी मित्रों को खिलाया भी, बस जनता को खाने नहीं दे रहे हैं। और डॉक्टर सोनू भारद्वाज ने ट्वीट किया है किस तरह से एक मुस्लिम डॉक्टर को डीएम चित्रकूट और मऊ सीएससी के डॉक्टर शेखर वैश्या मिलकर इनका शोषण कर रहे हैं। बांदा में पुलिसकर्मियों द्वारा किए गए अपमान और उत्पीड़न से आहत महिला की आत्महत्या उत्तर प्रदेश में चंद्रशेखर रावण ने ट्वीट किया है। और जाति गणना से जातिवाद बढ़ेगा कहने वाले ही जातिवादी, इनको पहचानिए, ये लोग ही ओबीसी की हकमारी करके ऊंचे पदों पर बैठे हैं, अनमोल प्रीतम ने ट्वीट किया है। और उड़ीसा के बरगढ़ में स्वघोषित ऊंची जाति के लोगों ने 60 SC परिवारों को सामूहिक बहिष्कार कर दिया, ये उड़ीसा की खबर है।
और क्या कहेंगे आप, मतलब बहुत बुरी स्थिति है, कुछ नहीं कह सकते हैं। और अब लगातार SOCIAL MEDIA पर जो आज खबरें हैं नीट की वो बता रहा हूँ। SOCIAL MEDIA ही bahujan media है। AKHILESH YADAV और राजेंद्र सिंह की मुलाकात हुई है। राजेंद्र सिंह ने उनको बुद्ध की किताबें दी और कहा कि एक ऐसी सरकार चलाइए जब आपकी सरकार आए जो मैत्री, भाईचारा, बराबरी और करुणा पर आधारित हो। ओबीसी को 27 सीट कैबिनेट में देकर 10,000 सीटें all India medical college admission quota में छीन ली। अनुसूचित जाति का किरदार तमिल और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की नज़रों में। काला, पेरियेरुम पेरुमल बनाम लगान और दामुल। तमिल फिल्में दलित डायरेक्टर पा रंजीत और मारी सेल्वराज ने बनाई है। हिंदी फिल्में आशुतोष गोवारिकर और प्रकाश झा ने बनाई है। सोचिए दलित को कैसे हिंदी फिल्मों में दिखाया जाता है और दक्षिण भारत की फिल्मों में कैसे दिखाया जाता है। और ये वीडियो लगातार, ये देखिए दिल्ली के हमारे एरिया में सुबह सुबह जोरदार बारिश करवाने के लिए MODI जी धन्यवाद। केंद्र सरकार ने मेडिकल एंट्रेंस नीट के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी RESERVATION लागू किए बिना परीक्षा की तारीख घोषित कर दी। उत्तर भारत के ओबीसी नेताओं ने अपनी मृत्यु की आज सार्वजनिक घोषणा कर दी है। आप उन्हें श्रद्धांजलि दे सकते हैं। लड़ाई तमिलनाडु ने लड़ी, अच्छी लड़ाई लड़ी, पेरियार जिंदाबाद। ओबीसी ये सोचकर खुश था कि MODI तो मुसलमानों की चूड़ी टाइट कर रहे हैं, इधर MODI ने ओबीसी की काट ली। मेडिकल एंट्रेंस के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी RESERVATION नहीं होगा, बधाई। नीट ओबीसी पर हार गया, आरएसएस जीत गया। जीतने वाले को बधाई, हारने वाले के प्रति संवेदना। अमेरिका में जब कोई गरीब विरोधी नीति बनानी होती है तो वह काम डेमोक्रेटिक पार्टी से कराया जाता है, क्योंकि डेमोक्रेटिक पार्टी गरीबों की समर्थक मानी जाती है। कॉर्पोरेट इस बात को जानते हैं कि रिपब्लिकन राष्ट्रपति नहीं कर पाएगा। ओबीसी का कत्ल ओबीसी प्रधानमंत्री से कराया गया, शिक्षा मंत्री ओबीसी। यूपी में बीजेपी को प्लस पिछले चुनाव में 45% वोट मिले थे। एक मुफ्त वोट सवर्ण वोट के अलावा ये वोट ओबीसी और एससी का है। सवर्ण बीजेपी से हिलेगा नहीं। जो ओबीसी और एससी का ज़्यादा वोट लेता दिखेगा वही बाकी वोट आ जाएगा, वही मुकाबला करेगा। सवाल है कि ओबीसी और एससी को जोड़ने का काम कौन कर रहा है। बीजेपी से 10 से 15% ओबीसी एससी वोट खींचने की योजना पर कौन काम कर रहा है, किसके पास इसके लिए एजेंडा है। और काबर मूर्खों की टोली है। ये टोली ओबीसी SC ST युवाओं से बनती है जो मूर्ख होते हैं, इन्हें अपने इतिहास का ज्ञान नहीं। काबर की टोली में कोई त्रिपाठी, दुबे, चौबे, चतुर्वेदी, पांडे, शुक्ला, अग्रवाल जैसे लोग नहीं मिलेंगे। यह लोग आईपीएस, आईएएस और उच्च शिक्षा की तैयारी करते हुए मिलेंगे। एक ओबीसी का बेटा मेडिकल एजुकेशन की परीक्षा नीट दे रहा है। नीट के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी RESERVATION नहीं दी जाने से वह दुखी है। ओबीसी कोटा सवर्ण खा रहे हैं, लेकिन वह बीजेपी के साथ है क्योंकि MODI जी ने मुसलमानों के नाक में दम कर रखा है। चूंकि देश का हर दूसरा आदमी ओबीसी है तो बीजेपी भी बेफिक्र, समझ रहे हैं ना आप।
कितने सारे पोस्ट लिखे हैं लोग। ओबीसी समाज को सिर्फ मतदान का अधिकार है, ओबीसी को इनके हक और हिस्से का अधिकार कब? आधी से अधिक आबादी का आरक्षण 27% है और बड़ी केंद्रीय संस्थाओं में वो भी नहीं। नीट की परीक्षा में आरक्षण लागू करे, ओबीसी का आरक्षण हमारा अधिकार है। आप तो हिंदुत्व में मुसलमानों पर हमले के लिए और दलितों पर हमले के लिए बने हैं। नौटंकी का क्या फ़ायदा? नरेंद्र MODI जी ने कल दिखाने के लिए 27 ओबीसी मंत्री बनाए और आज केंद्र सरकार ने मेडिकल एडमिशन टेस्ट नीट के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी आरक्षण लागू करने और स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स की बराबरी का मौका देने की तमिलनाडु सरकार की कोशिशों का कोर्ट में विरोध कर दिया। और सोचिए, धर्मेंद्र प्रधान को एक हटा के इनको बनाया गया था और दक्षिण भारत का सबसे बड़ा नेता स्टालिन मेडिकल एंट्रेंस के आरक्षण सही तरीके से लागू करने के लिए केंद्र से भिड़ा हुआ है। इस वजह से इस साल नीट कैंसिल हो सकता है। उत्तर भारत के नेताओं से पूछिए तो कहेंगे नीट का क्या मतलब, राजनीति में उससे क्या फायदा होगा, समझ नहीं सकते। 12 सितंबर होंगे नीट एग्जाम, कल से होंगे आवेदन। उत्तर भारत के ओबीसी नेताओं की कायरता के कारण आरएसएस अपने इरादों में आज फिर कामयाब हो गया। दक्षिण भारत खासकर तमिलनाडु ने जमकर मुकाबला किया, लेकिन उत्तर भारत के से समर्थन नहीं मिला। मेडिकल एंट्रेंस नीट के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी आरक्षण लागू नहीं होगा। ओबीसी का दुश्मन ओबीसी। सॉरी दोस्तों, अब ओबीसी समाज इस सरकार से एक बार फिर हार गया। केंद्र सरकार ने मेडिकल एंट्रेंस नीट के ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी RESERVATION लागू किए बिना परीक्षा की तारीख घोषित कर दी। ये घोषणा ओबीसी के विभीषण केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से कराई गई है। ओबीसी का दुश्मन ओबीसी। तो अब मैं आपको बता रहा हूं, मैं ये आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा मैं क्या देख के पढ़ रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं, सोचिए आपके बेटे डॉक्टर इंजीनियर नहीं बन सकते। जो लोग आपको कावड़ दे सकते हैं वो आपको किताब नहीं दे सकते। जो लोग आपको मंदिर दे सकते हैं वो लोग आपको स्कूल नहीं दे सकते, कॉलेज नहीं दे सकते, यूनिवर्सिटी नहीं दे सकते, क्योंकि वहां से तरक्की का रास्ता खुलता है। आपका बच्चा नासा जा सकता है, डॉक्टर, इंजीनियर, वैज्ञानिक, बिजनेसमैन बन सकता है, पत्रकार बन सकता है, जज बन सकता है, प्रोफेसर बन सकता है, लेकिन नहीं ये सब होने दिया जाएगा। सोचिए, हर साल 10,000 ओबीसी के डॉक्टर की सीट जो है वो जनरल कैटेगरी के लोगों को दी जा रही है। इस पर आप बात करेंगे तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा। इस देश के तमाम संस्थाओं पर, मीडिया, जुडिशियरी, ब्यूरोक्रेसी, बिजनेस, सब जगह जाति विशेष के लोगों का कब्जा है। और चूंकि मैं ये बात बोलता हूं आपसे तो मुझे जेल में डाला जाएगा, मार दिया जाएगा। हर घर में एक पत्रकार निकालिए। SOCIAL MEDIA ही bahujan media है, SOCIAL MEDIA ही सच्चा मीडिया है। जिस दिन आपने सिर्फ लिखना शुरू कर दिया, आप तो मैं खड़ा होने की बात नहीं कह रहा हूं, सड़क पर खड़ा मत होइए अगर उतना नहीं होना चाहते तो सिर्फ SOCIAL MEDIA पर आइए। NATIONAL DASTAK को 50 करोड़ लोग सब्सक्राइब कर दीजिए एक दिन में ओबीसी, देखिए सरकारें हिल जाएगी। अगर NATIONAL DASTAK को 50 करोड़ लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया 10 दिन में, ओबीसी के लोगों ने, SC ST OBC minority के लोगों ने, तो shambhu के सामने इस सरकार को जवाब देना पड़ेगा। ये ताकत है SOCIAL MEDIA की। अगर 10 करोड़ लोगों ने ट्वीट कर दिया, 10 करोड़ लोगों ने अगर फेसबुक पर लिख दिया, इसकी ताकत को समझिए।
आज पूरी दुनिया जो है वो कम्युनिकेशन से चल रही है। आप ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब पर आके अगर आप 50 करोड़ सब्सक्राइबर कर दिए तो किसी की हैसियत नहीं होगी कि मेरी तरफ उंगली उठा दे, क्योंकि मेरे साथ 50 करोड़ लोग जुड़े होंगे। आज सिर्फ हम 50 लाख लोगों से जुड़े हैं। ये मसला मैं पेट चलाने के लिए नहीं कर रहा हूं साहब, मैं पेट चलाने के लिए चैनलों में नौकरी करता था। ये समाज की स्थिति बयां कर रहा हूं, इस देश को मजबूत बनते देखना चाहता हूं, इस देश को संविधान के रास्ते पे चलते देखना चाहता हूं। आप नहीं कल्पना कर सकते, मैं रोज जो खबरें आपके पास लाता हूं उसके लिए मैं 12 घंटा मेहनत करता हूं, दिन भर तमाम देश की घटनाओं पर नजर रखता हूं, दुनिया की घटनाओं पर नजर रखता हूं। रोज मुझे 100 से ज्यादा जान मारने की धमकियां मिलती हैं, रोज मेरे साथ बदतमीजी होती है, गाली गलौज होती है, मुझे धमकाया जाता है, डराया जाता है, किसी दिन मौका मिलेगा तो मार दिया जाएगा। सरकार अलग से शिकंजा कसती है। सोचिए, मेरे बैकग्राउंड में देखिए मैं कैसी जगह बैठ के वीडियो बनाता हूं। मैं फिर कह रहा हूं, एक पत्रकार के तौर पे एक सफल कैरियर छोड़ के मैं समाज की बात करने आया, और ये मैं किसी जाति की बात नहीं कर रहा हूं, किसी धर्म की बात नहीं कर रहा हूं। हम सब हिंदू थे, बात धर्म की नहीं है। इस देश में सबको सब धर्म मानने का अधिकार है, बात अधिकार की है। इस देश का हर आदमी, केपी चौधरी साहब का एक लाइन कोट कर रहा हूं जो उस दिन उनके भाषण में सुना, वो कह रहे थे कि किसी मोहल्ले में 90 घर झुग्गी है और 10 घर 10-10 करोड़ का है तो उसको लोग झुग्गी वाला मोहल्ला कहेंगे, और किसी मोहल्ले में 100 के 100 घर छत के हैं तो लोग छत वाला कहेंगे। इस देश के लोगों को SC ST OBC minority को गरीब, लाचार, बेबस रख के आप अमीर हो भी गए तो क्या होगा? शहर में जमीन किसकी है, शहर में बिजनेस किसका है, कॉलेज यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर कौन है, डॉक्टर कौन है, इंजीनियर कौन है? ये कौन सी ताकत है कि सिर्फ जाति विशेष के लोग हैं? SC ST OBC minority के लोग क्यों नहीं है इस रेस में? क्योंकि आपको शोषित वंचित रखा गया। सब्जी बेचो, तरकारी बेचो, मजदूरी करो, नाला साफ करो, और पैसे भी नहीं देंगे, मारेंगे, अत्याचार करेंगे आप पर, घर जला देंगे, आपको डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनने देंगे। और इसके लिए इस देश की मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी व्यवस्था जिम्मेदार है। जो बीजेपी की सरकार है, जो आरएसएस की सरकार है, जो कांग्रेस है, जो सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां हैं, चाहे वो ममता हो, चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो नवीन पटनायक हो, कोई सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टी आपके अधिकार नहीं देगी। उनके अंदर जातिवाद है। इसके लिए आपको बहुजन लीडरशिप वाली पार्टी खड़ी करनी पड़ेगी। लालू यादव, स्टालिन, शिबू सोरेन, करुणानिधि, ऐसे लोगों को लाना पड़ेगा जिन्होंने सोशल जस्टिस के तकलीफ को देखा है। इस देश के SC ST OBC minority के नेताओं को खड़ा होना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा। विडंबना यह है कि हमारे SC ST OBC minority के नेता अपने बेटा को संसद पहले भेजते हैं, सोशल जस्टिस की लड़ाई नहीं समझाते हैं।
इंदिरा गांधी गरीब पैदा नहीं हुई थी, लेकिन नेहरू ने चिट्ठी लिख लिख के उनको मनुवाद ब्राह्मणवाद समझाया। इंदिरा गांधी ने राज किया। मैं फिर कह रहा हूं, SC ST OBC minority के अधिकारों की लड़ाई और तेज होगी जैसे जैसे हमारे पास मीडिया आएगा, SOCIAL MEDIA आएगा, जैसे जैसे हमारे बच्चे स्कूल कॉलेज जाएंगे। अभी तो 100 में 90 हमारा जो बहुजन समाज है वो 100 में 90 खेल से बाहर है, वो पढ़ा लिखा नहीं है, स्कूल कॉलेज नहीं जा पाया। अभी तो हमारी पहली नस्ल स्कूल कॉलेज पहुंची है और 10 साल में 10,000 डॉक्टर की हमारी सीटें खाई जा रही है। और हमको क्या दिखाया जा रहा है कि 27 ओबीसी के मंत्री बना दिए, दलित राष्ट्रपति बना दिए। कौन खेलता है दलित कार्ड, जाति का कार्ड, ओबीसी का कार्ड, एससी का कार्ड कौन खेलता है? तुम करो तो रास लीला, हम करें तो करेक्टर ढीला। आपको फंसाया जा रहा है, आपको बहकाया जा रहा है। 100 ओबीसी के मंत्री बना दो, लेकिन नौकरी कंपनियां बेच दो, आरक्षण खत्म कर दो, तो क्या 100 ओबीसी से इस देश के 60 करोड़ ओबीसी का पेट चल जाएगा? हमारे जो ओबीसी के 182 सांसद हैं, SC ST के 136 सांसद हैं, इनको बात करनी चाहिए, समझनी चाहिए आप कैसा देश चाहते हैं जहां 90% लोग गरीब, लाचार, भूखे रहें। ये देश तभी तरक्की करेगा, सोने की चिड़िया बनेगा जब इस देश का हर नागरिक मजबूत होगा, तरक्की करेगा। पहचानिए वो कौन लोग हैं जो जाति के आधार पे सब कुछ तय करते हैं। शादी ब्याह कर लो जाति के आधार पे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नौकरी में क्यों भेदभाव कर रहे हो, निजीकरण क्यों कर रहे हो, सरकारी नौकरियां क्यों खत्म कर रहे हो, लेटरल एंट्री क्यों कर रहे हो, इंटरव्यू में भेदभाव क्यों कर रहे हो? सब जाति के आधार पे होता है। अब ओबीसी के 10,000 बच्चे हर साल डॉक्टर नहीं बन पाएंगे। ढोते रहिए कावर, करते रहिए जय श्री राम, करते रहिए मुसलमानों की चूड़ी टाइट। आपको भिखारी न बना दिया जो बाबा साहब ने संघर्ष करके अधिकार दिलाया, जो मान्यवर साहब ने अधिकार दिलाया, जो बीपी सिंह ने आपको अधिकार दिया, जो लालू यादव, MAYAWATI, AKHILESH YADAV, मुलायम सिंह यादव, इन सबको जिन लोगों ने संघर्ष किया, सब पर पानी फेरा जा रहा है। बहुत महीन तरीके से राजनीति की जा रही है। SC ST OBC के मंत्रियों को खड़ा कर करके आपके हिस्से। मुझे कल एक नाम नहीं लूंगा, समय आने पर बताऊंगा, एक मंत्री कह रहे थे मुझे कि क्या करे shambhu जी, इस देश में दो ही बड़े नेता हुए जिसके साथ देश खड़ा हुआ, कांशीराम साहब और जगजीवन बाबू। बाबा साहब तो विश्व नेता थे। आज के डेट में एक SC ST OBC minority का नेता नहीं जिसके साथ समाज खड़ा हो। खड़ा तो है समाज, कोई नेता तो आगे आके कदम उठाए। मैं फिर भी वादा कर रहा हूं, तमाम परिस्थितियों के बाद भी जो एक पत्रकार के तौर पे मेरी जिम्मेदारी है, संविधान के प्रति, इस देश के प्रति, समाज के प्रति सच बोलने की जिम्मेदारी है, संविधान के अधिकार, संविधान लागू करवाने की जिम्मेदारी है, संविधान के संवैधानिक तरीके से अपनी बात कहने की जो जिम्मेदारी है वो करता रहूंगा। और सरकार किसी की भी हो, किसी के साथ अन्याय हो, कोई भी पीड़ित हो, उसके लिए आवाज उठाता रहूंगा, चाहे इसकी कीमत मैक्सिमम सेक्रीफाइस, मेरी की जान ही क्यों ना हो। आप लोग इस वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए कि आप लोग की क्या राय है। क्या 27 ओबीसी मंत्री बन जाने से इस देश के ओबीसी की जो 10,000 सीटें चली गई वो आ जाएगा? और क्या मंत्री बनना निजी, अगर कोई मंत्री बन जाए और घर बैठ जाए वो उसकी निजी सफलता है, समाज की सफलता तब है जब इस देश के शोषित वंचित समाज के लिए जिनके साथ जुल्म अत्याचार हुआ, जिनके पास न रोटी न नौकरी है, न जमीन है, न बिजनेस है, न संपत्ति है, जो लाचार है, बेबस है, अगर आप उसके साथ खड़े नहीं हैं तो आप भी दोषी हैं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।